हेलो बच्चों, कैसे हैं आप लोग? I hope कि आप लोग अच्छे होंगे और आप सबकी पढ़ाई भी अच्छी चल रही होगी। तो आज की वीडियो में हम लोग करने वाले हैं class ninth monthly examination जो कि दिसंबर में हुआ था, ठीक है, masik priksha. आ, उसके मैथमेटिक्स के जो section B है, यानी कि जो आपका लघु उत्तरीय शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन है, इसके हम क्वेश्चन को देखेंगे, ठीक है, और जहाँ तक हो पाएगा करेंगे और उसके बाद हम लोग आगे जो क्वेश्चन बच जाएगा उसको हम नेक्स्ट वीडियो में करेंगे, ठीक है। चलिए तो फिर देखते हैं इसमें कौन-कौन से क्वेश्चंस हैं। तो एक रिक्वेस्ट करेंगे शुरू करने से पहले कि इस वीडियो को पूरा देखिएगा, ध्यान से देखिएगा और वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर दीजिएगा और शेयर ज़रूर कीजिएगा देखने के बाद, ठीक है। तो चलिए देखते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन कहता है, यदि two to the power x plus two to the power x minus two बराबर ट्वेंटी तो एक्स का मान ज्ञात करें। यानी कि यहाँ पर आपको कह रहा है कि दो का पावर एक्स है प्लस दो का पावर एक्स माइनस दो है बराबर बीस, तो एक्स की वैल्यू क्या होगी। तो चलिए देखते हैं इसको कैसे सॉल्व करेंगे। देखिए सबसे पहला काम आपको क्या करना है कि यहाँ पर पहले हम क्वेश्चन नोट करते हैं। देखिए टू का पावर दिया हुआ है आपको एक्स और टू का पावर एक्स माइनस टू दिया हुआ है बराबर ट्वेंटी। तो हम क्या करेंगे, दोनों में से एक्स का पावर टू का पावर एक्स कॉमन ले लेंगे, ठीक है। उसके पहले हम आपको समझाने के लिए एक बात बता रहे हैं कि देखिए टू का पावर एक्स है प्लस इसको हम कैसे लिखेंगे, तो इसको हम लिख सकते हैं टू का पावर एक्स इंटू टू का पावर माइनस टू। आपने पढ़ा होगा कि अगर बेस यानी कि आधार सेम हो और पावर अलग-अलग हो और बीच में गुना का चिन्ह हो, इंटू का चिन्ह हो, साइन हो, तो हम क्या करते हैं, बेस को लिख देते हैं और पावर को जोड़ देते हैं। एक्स प्लस हो जाएगा माइनस टू, तो एक्स माइनस टू हो जाएगा, ठीक है। तो समझ में आ गया होगा कि इसको हमने ऐसे कैसे लिखा, बराबर ट्वेंटी। अब देखो यहाँ पर दो का पावर एक्स है, इधर भी दो का पावर एक्स है, ठीक है। तो हम क्या करेंगे कि कॉमन ले लेंगे, हम टू का पावर एक्स कॉमन ले लेंगे, क्या बन जाएगा वन प्लस, ये तो हमने लिख ही दिया है, तो बचेगा क्या टू का पावर माइनस टू बराबर ट्वेंटी। अब यहाँ पर क्या करना है आपको, टू का power x plus into one plus two का पावर माइनस टू है, तो इसको हम लिख सकते हैं वन बाई टू का पावर टू, ठीक है, बराबर ट्वेंटी। अब यहाँ से क्या हो जाएगा, टू का power x one plus one by two का स्क्वायर फोर बराबर ट्वेंटी। तो यहाँ से आपका बन जाएगा टू का पावर एक्स फोर वन ज़ा फोर, यानी कि चार इकाई चार प्लस एक, ये तो सिंपल बट्टे पर का जोड़ हो गया, ठीक है। अब उसके बाद क्या करना है आपको, कि यहाँ पर टू का पावर एक्स हो गया, चार प्लस एक पाँच बाई चार हो जाएगा, बराबर बीस हो गया। अब इसके बाद आपका आसान हो गया, ये डिवाइड में है तो इधर आएगा तो इंटू हो जाएगा, और ये पाँच गुना में है तो नीचे आएगा डिवाइड में, पाँच चौका बीस हो गया तो आपका बन गया ये चार चौका सोलह। अब आप इसको कैसे लिखेंगे सोलह को, तो सोलह को लिख सकते हैं हम दो का पावर चार, ठीक है। तो देखो जब बेस सेम है, बीच में बराबर का चिन्ह है, तो पावर भी क्या होना चाहिए, सेम होना चाहिए, तो इसलिए x की वैल्यू आपको आ जाएगी यहाँ पर फोर, ठीक है। ये आपका आंसर हो गया। ओके, आई होप कि आपको समझ में आ गया होगा। दूसरा क्वेश्चन आपका है यहाँ पर 125 का पावर दो बट्टा तीन है, तो हम क्या करेंगे, 125 को हम कैसे लिखेंगे, तो मैंने पढ़ाया था आपको, तो इसमें मैंने बताया था कि जब भी ऐसा कोई क्वेश्चन आए तो आपको क्या करना है, इस नंबर को आ, कैसे लिखना है, आपको कोई एक ऐसा नंबर चूज़ करना है जिसको तीन बार, यहाँ पर तीन लिखा हुआ ना, तो तीन बार गुना करने पर 125 आए, तो वो नंबर है आपका पाँच पाँच, ठीक है, यानी कि पाँच का पावर तीन करेंगे तो 125 होगा। अगर आपको नहीं आता ऐसा करने तो आप अभाज्य गुणनखंड कर लीजिएगा, ठीक है। अभाज्य गुणनखंडन करने से आपको प्राइम फैक्टराइजेशन से पता चल जाएगा कौन सा नंबर है, ठीक है, जिसको हम तीन बार गुना करेंगे तो 125 आएगा। अब ये 125 को हमने लिख दिया पाँच का पावर तीन, इसका पावर दो बाई तीन हो गया, ठीक है। तो अब हम जानते हैं कि पावर का पावर अगर रहता है, घात को में कोई संख्या दी रहती है और उसका भी घात होता है तो हम गुना कर देते हैं, तो पाँच का पावर तीन और दो बाई तीन गुना हो जाएगा, तो ये हो जाएगा तीन तीन कैंसिल, तो बन जाएगा पाँच का पावर दो, यानी कि पच्चीस इसका आंसर हो गया, ठीक है। चलिए अब इसका तीसरा क्वेश्चन देखते हैं। तीसरा क्वेश्चन आपका कहता है कार्तीय तल में बिंदुओं जीरो फाइव और माइनस फोर फाइव का स्थान निर्धारण करना, यानी कि कार्टेशियन प्लेन में आपको ये दोनों पॉइंट्स दिखाने हैं। तो देखो बच्चों यहाँ पर बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है कि मैं आपको बताता हूँ यहाँ पर कि जब आपको ऐसा कोई क्वेश्चन आता है तो आप क्या करेंगे, सबसे पहले तो आप कार्टेशियन प्लेन बनाएंगे, मतलब एक्स अक्ष और वाई अक्ष, ठीक है। इसको थोड़ा और बड़ा ले लेते हैं, एक्स और यहाँ आपका हो गया वाई, ठीक है। इधर आपको यहाँ पर क्या करना है, एक्स एक्स डैश कर दीजिए, वाई और वाई डैश कर दीजिए, ठीक है। अब इसमें आपको जीरो फाइव बताना है ना, देखो जीरो फाइव बताना है, तो ज़ीरो कहाँ आएगा, सबसे पहले तो ओरिजिन जो आपका ज़ीरो हो जाएगा, और क्या है आपका फाइव वाई पर, तो आपको क्या करना है one two three four five, यहाँ फाइव आ गया, और इधर आप कर दीजिए one two three four five six, इधर आप कर दीजिए minus one minus two minus three, इधर कर दीजिए minus one minus two. Zero five कहाँ पे आ जाएगा, तो ज़ीरो तो आपका एक्स पर ज़ीरो हो जाएगा, ज़ीरो फाइव का मतलब एक्स ज़ीरो है, वाई आपका फाइव है, तो यहाँ पे आपका आ जाएगा ज़ीरो फाइव ये, और यहाँ पर आप लिख दीजिएगा ज़ीरो फाइव ये, ठीक है, ये पॉइंट। उसके बाद आपको दिखाना है माइनस फोर फाइव, तो minus four minus four five, तो माइनस फोर आपका एक्स हो गया और ये आपका वाई हो गया, तो यहाँ पर माइनस फोर लिख लीजिए एक्स पर, ठीक है, और फाइव कहाँ जाएगा, देखिए माइनस फोर एक्स है ना, तो यहाँ से आपको एक लाइन सीधी ले लेना है ऐसे, ठीक है, हल्की लाइन लेना है, और फाइव वाई पे फाइव यहाँ है, तो यहाँ से एक परपेंडिकुलर आपको ड्रॉ करना है एकदम हल्के से, ये यहाँ पे मिल रहा है ना, तो यही आपका क्या हो गया माइनस फोर फाइव, ठीक है। तो इस तरीके से हमने कर दिया। तो बच्चों यहाँ तक मैंने तीन क्वेश्चन कर दिया है और आगे जो क्वेश्चन बचे हैं इसको हम आगे की वीडियो में करेंगे, ठीक है। तो आप इस वीडियो को अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिएगा, ठीक है। और मैं देखना चाहता हूं कि इस वीडियो को आप लोग कितना सपोर्ट करते हैं, उसके बाद जितना जल्दी होगा आगे आपको नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको बता दूंगा, ठीक है। चलिए मिलता हूं फिर आपसे अगली वीडियो में, तब तक आप सब अपना अपना ध्यान रखिए। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया।